अस्सलाम वालेकुम मैं मोहम्मद मोइनुद्दीन सबील वेलफेयर Association की जानिब से दुआ करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि सभी IMA Victim's खैरियत से होंगे। आज ये वीडियो बनाने का मकसद यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने पिटीशन डाली थी उसके सिलसिले में थोड़ा अपडेट देना था एंड दूसरा जो है एडवोकेट की फ़ीस के बारे में थोड़ा आपको इन्फॉर्मेशन देना था। और सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि जो पिटीशन हमने डाली थी उसके ऑलरेडी फोर हियरिंग्स हुए हैं एंड
नहीं पहले ये बताइए आपका Association क्यों बनाया आप?
जी अल्हम्दुलिल्लाह जो Association हमने फॉर्म किया है इसका मकसद यही है कि जैसा पहले भी बहुत सारे Association बनी लेकिन ग्राउंड पे जो है लीगल काम किसी ने कुछ भी काम नहीं किया है। अगर IMA Victim's को इंसाफ मिल सकता है तो सिर्फ लीगल वर्क के ज़रिए से मिल सकता है, जो कि कोई एक छोटा मोटा एडवोकेट नहीं कर सकता। इसके लिए हमने जो है एक बहुत well reputed advocate mister Rohan Kothari, he is a very senior advocate and capable of handling this case. ये बहुत हाई प्रोफाइल केस है IMA का, तो इसके लिए हाई प्रोफाइल एडवोकेट की ज़रूरत थी हमें, तो हमने उस एडवोकेट को अपॉइंट किया। अल्हम्दुलिल्लाह केस चला रहे, फोर हियरिंग्स भी होकर है अभी, और इंशाल्लाह अभी नेक्स्ट हियरिंग्स भी जो आने वाले हैं।
तो क्या क्या उसमें अपडेट है?
जी अभी अपडेट यही है कि जो है ऑलरेडी एडवोकेट की फ़ीस के लिए हमने Association से जो है हम मेंबर्स जो है हमारे पर्सनल फंड्स इकट्ठा कर कर तकरीबन पौने दो लाख रुपए अब तक हमने फ़ीस खर्चा किया है। अभी फिर नेक्स्ट हियरिंग्स के लिए जो है हमें अभी फ़ंड्स की ज़रूरत है, क्योंकि देखिए काम सिर्फ हम Association वालों का नहीं है, हमें जो काम कर रहे हैं सभी IMA Victim जो 55,000 IMA Victims हैं इसमें जो सफ़र होकर है उनके सबके लिए इंसाफ लेने के लिए, इंसाफ दिलाने के लिए हमें काम कर रहे हैं, जिसमें हम भी इन्वॉल्व हैं कि हम भी विक्टिम्स हैं, इसमें हमने भी पैसा गंवाया है। तो ये फ़र्ज़ बनता है सभी IMA Victims का कि हम सब साथ मिलकर काम करें। अगर हम सब लोग खामोश बैठेंगे तो हमें इंसाफ नहीं मिल सकती। इसके लिए हमने Association फॉर्म किया है और एडवोकेट को भी अपॉइंट किया है। और मैसेज यही है कि जैसा कि मैंने बताया अभी जो है नेक्स्ट हियरिंग्स के लिए जज साहब ने कुछ डॉक्यूमेंट्स स्टडी कर कर आने के लिए ये किया था, कुछ पिटीशन कॉपीज़ जैसा कि मैंने लास्ट मेरे वीडियोस में अपडेट दिया था कि जो पिटीशन कॉपी गवर्नमेंट अथॉरिटी ने 2019 में डाली थी, उसी पिटीशन कॉपी में जो है हमारा पिटीशन क्लब करने के लिए जज साहब ने गवर्नमेंट अथॉरिटी एडवोकेट ने अपील की। तो उसके लिए जो है हमारे एडवोकेट ने बताया कि हम वो पिटीशन कॉपी में क्लब नहीं होना चाहते क्योंकि हमारा केस ही अलग है। हमारा केस का मकसद ये है कि ये प्रोसेस इतना डिले क्यों हो रहा है, जबकि प्रॉपर्टीज़ पूरी सीज हो चुकी हैं एंड सभी जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी सीबीआई हो या एसआईटी हो और ईडी हो, सबने बता दिया कि it's a Ponzi company. इतना सब रिपोर्ट्स आने के बावजूद प्रॉपर्टीज ऑक्शन क्यों नहीं हो रही है।
एंड हमें कोई अपडेट नहीं है कि काम क्या चल रहा है। तो इसके सिलसिले में हम ये पिटीशन डाल करें बोलकर हमने जज साहब के सामने अपील की। तो जज साहब ने बताया कि आप जो 2019 में जो पिटीशन डाली है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के एडवोकेट ने, उसको स्टडी कर कर आप आइए और हमें बताइए कि आपकी पिटीशन कॉपी में क्या डिफरेंस है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पिटीशन कॉपी भी हमने हासिल की है। तो अब हमें वापस जो है जज साहब के सामने मेमो पेश करने वाले हैं। अब उसके लिए जो है हमें फ़ीस की ज़रूरत है। अभी फ्रेश नया इन्वॉइस आया, डेढ़ लाख रुपए तो ऑलरेडी हम पे पे कर चुके हैं। अभी फ्रेश नया इन्वॉइस आया है एडवोकेट के ऑफिस से कि फ़ीस पे करना है। तो इसके लिए जो है हम आज विक्टिम्स के सामने आए हैं। हम इस एटलीस्ट इस केस को एटलीस्ट इस नतीजे पर लेके आए कि एटलीस्ट कुछ ट्रैक में चल रहा है अभी केस। इससे पहले कोई पूछने वाला नहीं था, ना कोई एडवोकेट था। IMA Victim's के हक के लिए कोई बात करने वाला नहीं था कोर्ट में।
बहुत सारे एडवोकेट हैं ना आईएमए के,
और Association का अकाउंट बना कोई
जी जी
बहुत सारे एडवोकेट्स हैं आईएमए के केस में लड़ रहे हैं।
नहीं सर, कोई भी जो है किसी Association से कोई जो है प्राइवेट एडवोकेट नहीं है, सिर्फ गवर्नमेंट के एडवोकेट जो लड़ रहे हैं उसी के बुनियाद पे जो हम सब इंतज़ार कर रहे हैं। देखिए हमारे पास या तो दो ऑप्शंस हैं, या तो हम इंतज़ार करना है कि जब मिलेगा तब मिलेगा, या तो हमारे हक के लिए हमें आवाज़ उठा के हमारा प्राइवेट एडवोकेट अपॉइंट करके हमें उसके लिए फाइट करना है। अगर इंसाफ मिल सकता है तो सिर्फ लीगल के ज़रिए से मिल सकता है, ये सब लोग जानते हैं।
मैं चाहता था इसमें हमारे जो एमएलए हैं जी, मैं एक और पॉइंट बोलना चाहता हूँ इधर कि हमारे जो एमएलए रिजवान अरशद साहब हैं, हमारे Association की तरफ से और सारे IMA Victims के बिहाफ के ऊपर मैं उनको भी दिल से शुक्रिया और thanks कहना चाहते हैं हम, क्योंकि डे वन से अल्हम्दुलिल्लाह रिजवान अरशद साहब जो है असेंबली में भी आईएमए के रिलेटेड आवाज़ उठाए थे स्टार्टिंग में जब स्कैम हुआ, और उसके बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह ही कीप्स फॉलोइंग अप। उन्होंने कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ऑफिस आदित्य बिस्वा से भी मिलते रहती और उसके पहले ऑफिसर को भी मिलके ही उन्होंने। एंड अभी रिसेंटली भी उनकी एक वीडियो आई थी जहाँ पे उन्होंने बोले कि वी के उबैदुल्लाह स्कूल का जो रिकवर होना था अमाउंट, वो अमाउंट भी हेल्प करके इसमें आईएमए इसकी आईएमए की जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ऑफिस का जो अकाउंट है उसमें लाने की कोशिश करेंगे, एजुकेशन मिनिस्टर को बात करके बोल के वो बोल के हैं। एंड अल्हम्दुलिल्लाह एमएलए होने के नाते अल्हम्दुलिल्लाह उनकी पहुंच गवर्नमेंट में, असेंबली में हाई लेवल तक रहती है। तो उनसे भी एक और रिक्वेस्ट है, हमें भी जाके उनसे उनसे मिलकर रिक्वेस्ट करना करके हम सोच के हैं कि जो है उनकी तरफ से भी एक रिक्वेस्ट अगर हाई कोर्ट में और असेंबली में अगर बात आई दोबारा तो होपफुली जो है हाई कोर्ट उसको और ज़्यादा सीरियसली लेके, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक कर्नाटका गवर्नमेंट हाई कोर्ट जो है बहुत अच्छा काम किए हैं, एसआईटी फॉर्म किए थे, अभी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ऑफिस है, कर रही है काम, लेकिन अभी भी क्लियर विजिबिलिटी नहीं है, प्रॉपर्टीज़ ऐसे ही पड़े हैं। तो हमारी यही रिक्वेस्ट है कि जो है गवर्नमेंट से, हाई कोर्ट से भी कि जल्द से जल्द से जल्द जो है प्रॉपर्टीज़ ऑक्शन हो और उसका जो है पैसा रिकवर होकर सारे IMA Victims जो ज़रूरतमंद हैं, जिनको अभी कुछ भी मिला नहीं है, कुछ लोगों को मिला है, कुछ लोगों को नहीं मिला है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह हाल में few months back around seventy crores जो रिकवर हुए, उसमें से थोड़ा थोड़ा लोगों को पैसे गया है, हमें नहीं मिला है कि नहीं बोल रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह गया है, लेकिन that is like very very peanuts. अभी भी ग्रुप्स में ऐसे ऐसे लोग मैसेज करते हैं कि भाई पैसे कब आएंगे, मालूम है क्या अपडेट क्या है बोल के, लोग अभी भी परेशान हैं। तो उस वजह से रिक्वेस्ट है और ये वीडियो के ज़रिए से हम सारे विक्टिम्स को भी ये बोलना चाह रहे हैं कि हमारे ऊपर भरोसा करके हमारा सपोर्ट करिए, हमारे साथ आगे बढ़िए, इंशाल्लाह जो है जल्द से जल्द से जल्द जो है हमें जस्टिस मिलेगा इंशाल्लाह।
कैसे भरोसा करें आपके ऊपर क्या आ, क्योंकि बहुत एक बार और धोखा खाने के लिए लोग डर रहे हैं बहुत सारे Association हुए हैं एक से ज़्यादा हुए हैं हर दो साल में एक Association बन रही है कैसे भरोसा करें आप?
बिल्कुल जैसा मोइन भी बोले कि Association फॉर्म हुए बहुत सारे और बिल्कुल अगर बोला बोला गया तो सिर्फ नाम लिया गया और Association फॉर्म किया बोल के बोला गया, लेकिन कोई ग्राउंड लेवल या नहीं तो एक प्रैक्टिकल वर्क सामने नहीं आया। बोले कि हाँ अभी एडवोकेट को रखेंगे रखेंगे बोल के, लेकिन किसी ने एडवोकेट को नहीं रखा। एडवोकेट खाली बोलते रहे कि हम एडवोकेट को रख रहे हैं रख रहे हैं बोल के। अभी क्या बोल रहे हैं वो लोग ही कि हम जो है पब्लिक प्रोसिक्यूटर है वो काफ़ी है, वो काम कर रहा है, ठीक है वो काम कर रहा है, लेकिन वो स्पीड और वो पेस में नहीं हो रहा है। इसीलिए हमारा Association इस वजह से फॉर्म हुआ है। And why we are different from other associations is हमें पर्टिकुलरली एक हाईली क्वालिफाइड लॉयर को अपॉइंट किए हैं और इवन तो वो कॉस्ट इफेक्टिव होगा, बल्कि हमें इनिशियली फंड्स के लिए नहीं बात करें, हमें Association वाले मिलकर जो है लॉयर की फ़ीस अदा किए, बाकायदा पीआईएल हुआ, उसका फोर हियरिंग्स हुए हैं, हमारा केस बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। जैसा मुइन भी बता रहे थे, आगे जाके भी we will keep updating all the IMA victims of what we are doing. हम कोई छपा के नहीं करेंगे, हमारा नंबर रहेगा, हमारी व्हाट्सएप की लिंक रहेगी, लोग हम हमारे पास पहुंच सकते हैं, हम उनका जवाब देंगे कुछ भी रहा तो।